नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, एप्पल ने iOS 14 का एक नया public beta iOS 14.5 beta 1 release कर दिया है। इस रिलीज में एप्पल ने कुछ बड़े ही इंपॉर्टेंट चेंजेस किए हैं और इस वीडियो में हम आपको उन चेंजेस के बारे में बताएंगे। दोस्तों, इस चैनल पे हम लगातार एप्पल प्रोडक्ट से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियोस लेकर आते हैं। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लें। मेरा नाम है सिद्धार्थ और आप देख रहे हैं TechnoAddictsIndia. दोस्तों, iOS 14.5 के पब्लिक बीटा 1 का फाइल साइज काफ़ी बड़ा है और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरे iPhone XS Max में इसका फाइल साइज 5.14 GB है। तो अगर आपके फ़ोन की स्टोरेज कैपेसिटी लिमिटेड है तो इस बीटा को इंस्टॉल करने से पहले थोड़ा ध्यान दीजिएगा। दोस्तों, एप्पल ने iOS 14.5 beta के साथ watchOS 7.4 Beta 1, tvOS 14.5 Beta 1 और iPadOS 14.5 Beta 1 को भी रिलीज़ किया है। इसी के साथ एप्पल ने Mac OS Big Sur 11.2 को पब्लिक के लिए रिलीज़ कर दिया है। तो दोस्तों, iOS 14.5 public beta 1 अब हमारे फ़ोन में इंस्टॉल हो गया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा सॉफ्टवेयर वर्जन 14.5 अब दिख रहा है यहाँ। सबसे पहला चेंज जो iOS 14.5 public beta में आया है वो है मॉडम फर्मवेयर में। बहुत से आईफोन यूज़र्स की ये कंप्लेंट थी कि उनके फ़ोन में प्रॉपर सिग्नल्स नहीं आ रहे हैं या कॉल ड्रॉप्स हो रही हैं, इसीलिए एप्पल यहाँ पे एक मॉडम फर्मवेयर अपडेट लेकर आया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरे राइट हैंड साइड में मेरे आईफोन 12 प्रो मैक्स में मॉडम फर्मवेयर का नंबर है 1.42.03, जबकि लेफ्ट साइड में मेरे आईफोन XS Max में मॉडम फर्मवेयर है 3.03.02। तो यहाँ पर मॉडम फर्मवेयर अपडेट किया गया है। हमें उम्मीद है कि इस मॉडम फर्मवेयर अपडेट के बाद हमारी बहुत सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। दूसरा चेंज किया गया है प्राइवेसी से रिलेटेड। दोस्तों, एप्पल ने iOS 14 में हमें सेटिंग्स में प्राइवेसी में ये ट्रैकिंग का ऑप्शन दिया है। जब हम इस प्राइवेसी ऑप्शन पे टैप करते हैं तो हमें ये allow apps to request to track का ऑप्शन मिलता है। हम इस बटन की मदद से ऐप्स को हमें ट्रैक करने से रोक सकते हैं। दोस्तों, ये बटन iOS 14.4 में भी अवेलेबल था, लेकिन एप्पल इसे फुल्ली इम्प्लीमेंट नहीं कर रहा था। लेकिन अब iOS 14.5 के साथ ये फुल्ली इम्प्लीमेंट हो जाएगा, जो कि हमारी प्राइवेसी के लिए एक बहुत अच्छा कदम है। जब हम इस बटन को इनेबल करेंगे तो इस तरीके से ऐप्स की लिस्ट हमें नीचे दिखाई दे जाएगी, जिस तरीके से एस्फाल्ट 9 का बटन यहाँ दिखाई दे रहा है। जिन भी ऐप्स को हम ट्रैक करने की परमिशन देना चाहते हैं हम उनको यहाँ से इनेबल कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये प्राइवेसी से रिलेटेड एप्पल की तरफ से उठाया गया एक बहुत ही अच्छा कदम है।
तीसरा चेंज एक विजुअल चेंज है। जब आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जनरल और सॉफ्टवेयर अपडेट में जाते हैं तो आपको इस तरीके का एक मैसेज दिखाई देता है, your iPhone is up to date with all latest bug fixes and security enhancements. जबकि iOS 14.4 में आप देख सकते हैं कि ये एक सिंपल सा your software is up to date का मैसेज आता था। तो एक ये छोटा सा बदलाव यहाँ पर iOS 14.5 में किया गया है। दोस्तों, एक बड़ा बदलाव जो iOS 14.5 beta में किया गया है वो है फेस रिकग्निशन में। आजकल इस पेंडेमिक के ज़माने में सभी लोग ज़्यादातर समय Face Mask लगाकर रखते हैं और इस मास्क की वजह से हमारा face id ठीक से काम नहीं करता है। तो इस प्रॉब्लम का एक वर्क अराउंड एप्पल ने निकाला है। अगर आप एप्पल वॉच यूज़ करते हैं तो आप अपनी एप्पल वॉच की मदद से अपने फ़ोन को अनलॉक कर सकते हैं। इस फीचर को यूज़ करने के लिए आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाकर face ID and passcode option में जाना है। दोस्तों, मैं एप्पल वॉच यूज़ नहीं करता हूँ, इसलिए मेरे को यहाँ पे वो ऑप्शन दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन अगर आप एप्पल वॉच यूज़ करते हैं तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा, unlock your phone with your Apple watch. आपको उस ऑप्शन को इनेबल कर लेना है। लेकिन दोस्तों याद रहे, एप्पल वॉच से आपको अपने फ़ोन को अनलॉक करने के लिए आपको अपनी एप्पल वॉच को पहने हुए होना चाहिए। इसको इनेबल करने के बाद आप मास्क पहने हुए भी अपनी वॉच की मदद से अपने फ़ोन को अनलॉक कर सकते हैं। तो दोस्तों, अब आपको पब्लिक में रिस्क लेकर अपने फ़ोन को अनलॉक करने के लिए अपने मास्क को नीचे करने की ज़रूरत नहीं है। कुछ चेंजेस यहाँ पर किए गए हैं सीरी के इंटरफेस में। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरे लेफ्ट हैंड साइड पर मेरा आईफोन टेन एस मैक्स है जिसमें हमारा iOS 14.5 beta चल रहा है, और राइट साइड में मेरे आईफोन 12 प्रो मैक्स है जिसमें iOS 14.4 चल रहा है। Hey Siri, send a message to wifey. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सीरी इंटरफेस में भी कुछ चेंजेस किए गए हैं। इसी के साथ साथ iOS 14.5 में हम सीरी की मदद से इमरजेंसी सर्विसेज के कमांड भी दे सकते हैं। दोस्तों, अगला चेंज iOS 14.5 beta में जो आया है वो आया है हमारे गेमर फ्रेंड्स के लिए। iOS 14.5 beta में अब हम अपने Xbox Series X, Xbox Series S और PlayStation 5 के कंट्रोलर्स को अपने फ़ोन के साथ यूज़ कर सकते हैं। अगला चेंज इंडिया के लिए अभी एप्लीकेबल नहीं है और वो है कि अब हम अपने आईफोन 12 सीरीज में डुअल 5G SIM card को यूज़ कर सकते हैं। मे बी फ्यूचर में ये फीचर हमारे किसी काम आ जाए। नेक्स्ट चेंज है दोस्तों रिमाइंडर्स ऐप में। रिमाइंडर्स ऐप में अब आप अपने रिमाइंडर्स को सॉर्ट कर सकते हैं। आप ऊपर यहाँ पर 3 डॉट्स पर क्लिक करके सॉर्ट बाय ऑप्शन पे जा सकते हैं। सॉर्ट बाय में आप इस अपने रिमाइंडर्स को manual, deadline, creation date, priority और टाइटल के हिसाब से सॉर्ट कर सकते हैं। आप यहाँ पे राइट साइड में देख सकते हैं कि ये सॉर्ट बाय का ऑप्शन हमें iOS 14.4 में देखने को नहीं मिलता है। इसके अलावा ऐप लाइब्रेरी में भी कुछ चेंजेस किए गए हैं। यहाँ पर फोल्डर्स की प्लेसमेंट को ऊपर नीचे किया गया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि गेम्स फोल्डर को ऊपर मूव कर दिया गया है, जबकि यहाँ पर हमारा गेम्स फोल्डर नीचे दिखाई दे रहा है। इसी तरीके से एंटरटेनमेंट फोल्डर की भी लोकेशन चेंज हो गई है।
तो कुछ चेंजेस हमें ऐप लाइब्रेरी में भी देखने को मिलते हैं। एक छोटा सा चेंज दोस्तों हमें यहाँ पर एप्पल वॉच ऐप में दिखाई देता है। यहाँ पर आप ये देख सकते हैं कि ये फेस गैलरी का आइकन जो है इसको बदल दिया गया है। यहाँ पर इसके हल्का सा कॉस्मेटिक चेंज किया गया है। दोस्तों, अगर आप ये जानना चाहते हैं कि iOS 14.5 पब्लिक बीटा को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कैसे करना है तो आप ऊपर आई बटन पर क्लिक करके उससे रिलेटेड हमारे वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों, ये थे कुछ इंपॉर्टेंट चेंजेस जो iOS 14.5 Beta 1 में हमें देखने को मिलेंगे। दोस्तों, अगर आप भी iOS 14.5 beta में आने वाले किसी ऐसे चेंज के बारे में जानते हैं जो हमने इस वीडियो में कवर नहीं किया है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों और परिवार के लोगों के साथ शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे जब भी हमारा कोई नया वीडियो आए तो आपको उसकी जानकारी मिल सके। धन्यवाद।